नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV और मैं हूं आपके साथ वक्ता। खबरों की खबर में आपका स्वागत है। खबरों की खबर में आज बात होगी हमारे दो पड़ोसी देशों की, चीन और Sri Lanka की। दुर्भाग्य से चीन हमारा एक ऐसा पड़ोसी देश है जो किसी पर अपना हाथ रख दे तो उसे कंगाल बना देता है, क्योंकि चीन का कर्ज और उस देश की कंगाली दिन दूनी रात चौगनी बढ़ती है। यकीन ना हो तो पाकिस्तान की हालत देख लीजिए। लेकिन अब एक और देश इसकी कड़ी में जुड़ गया है और वो देश है हमारा दूसरा पड़ोसी देश Sri Lanka. भारत का एक और पड़ोसी देश कंगाली की राह पर चल पड़ा है। पाकिस्तान के बाद अब Sri Lanka में खाद्य से लेकर मानव कल्याण पर संकट खड़ा हो गया है और इसका कारण है चीन का कर्ज। Sri Lanka आज कंगाली की कगार पर खड़ा हुआ है। आर्थिक और मानवीय आपदा गहरा गई है। खाने पीने की वस्तुओं की कीमत आसमान छू रही है। रिकॉर्ड स्तर पर महंगाई है। दरअसल Sri Lanka की अर्थव्यवस्था सबसे अधिक पर्यटन पर आश्रित है। इस पर कोरोना महामारी के कारण ग्रहण लग गया है। दूसरी ओर Sri Lanka को चीन से कर्ज लेना काफी महंगा पड़ रहा है। उसके कर्ज चुकाते चुकाते Sri Lanka आज आर्थिक बदहाली की स्थिति में पहुंच गया है। बताया जा रहा है कि देश का खजाना खाली होने को है और वो जल्द ही दिवालिया हो सकता है। विश्व बैंक का अनुमान है कि Sri Lanka में महामारी की शुरुआत के बाद से 5 लाख लोग गरीबी रेखा से नीचे आ गए हैं। नवंबर में महंगाई 11.1% की रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गई थी। बढ़ती महंगाई की वजह से लोगों की प्लेट से खाने के सामान दूर होने लगे। वो अपनी बुनियादी जरूरतों को पूरा करने के लिए जूझ रहे हैं। रिपोर्ट्स में कहा गया है कि राजपक्षे सरकार द्वारा Sri Lanka में आर्थिक आपातकाल घोषित करने के बाद सेना को चावल और चीनी सहित आवश्यक वस्तुओं को सुनिश्चित करने की शक्ति दी गई थी। हालांकि इससे कुछ खास फायदा नहीं हुआ। Sri Lanka के लिए सबसे भारी समस्या है चीन के ऋण का भारी बोझ। उस पर चीन का 5 अरब डॉलर से अधिक का कर्ज है और पिछले साल उसने अपने अपने गंभीर वित्तीय संकट से निपटने में मदद के लिए बीजिंग से अतिरिक्त 1 अरब डॉलर का ऋण लिया था, जिसका भुगतान किस्तों में किया गया है। अगले 12 महीनों में सरकारी और निजी क्षेत्र में Sri Lanka को घरेलू और विदेशी ऋणों में अनुमानित 7.3 बिलियन डॉलर चुकाने की आवश्यकता होगी, जिसमें जनवरी में 500 मिलियन डॉलर अंतर्राष्ट्रीय सॉवरेन बॉन्ड पुनर्भुगतान भी शामिल है। हालांकि नवंबर तक उपलब्ध विदेशी मुद्रा भंडार केवल 1.6 बिलियन डॉलर था। विपक्षी सांसद और अर्थशास्त्री हर्षा डी सिल्वा ने हाल ही में संसद में कहा था कि अगले साल जनवरी तक विदेशी मुद्रा भंडार 437 मिलियन डॉलर होगा, जबकि फरवरी से अक्टूबर 2022 तक सेवा के लिए कुल विदेशी ऋण चार दशमलव आठ बिलियन डॉलर होगा, जिससे राष्ट्र पूरी तरह से दिवालिया हो जाएगा। सेंट्रल बैंक के गवर्नर अजीत निवार्ड काबराल ने हालांकि सार्वजनिक तौर पर कहा है कि Sri Lanka अपने ऋणों को चुका सकता है। आपको बता दें कि चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग कुछ साल से Sri Lanka पर विशेष मेहरबान हैं और इसका परिणाम ये है कि वहां के एयरपोर्ट, बंदरगाह जैसे व्यापारिक संस्थानों पर कब्जा कर चुके हैं, जिससे आय तो हो रही है लेकिन वो चीन के खाते में जा रही है और Sri Lanka अपनी जमा पूंजी को खाने पीने पर खर्च कर रहा है, जिसका परिणाम ये है कि अब वो दिवालिया भी हो गया है। अब इस दिवालियापन से मुक्ति के लिए Sri Lanka में भारी टैक्स लादा गया, लेकिन इससे भी काम नहीं बना। फिर क्या था, अब उसे अपना सोना बेचने पर मजबूर होना पड़ा। लेकिन तभी ये खबर भारत को लगी। फिर क्या था, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इसको गंभीरता से लिया। Sri Lanka को मदद पहुंचाने का निर्णय लिया गया। इस मुश्किल वक्त में भारत कई स्तरों पर उसकी मदद कर रहा है। पिछले हफ्ते तेरह जनवरी को Sri Lanka स्थित भारतीय उच्चायोग ने Sri Lanka को नब्बे करोड़ डॉलर की मदद की घोषणा की थी, लेकिन इतने से काम नहीं चला। ऐसे में भारत ने इस मंगलवार को पचास करोड़ डॉलर की एक और मदद की, जिससे Sri Lanka पेट्रोलियम उत्पाद खरीद सके। भारत की इस मदद की रिपोर्ट Sri Lanka के अखबारों में प्रमुखता से छपी है। Sri Lanka के प्रमुख अखबार डेली मिरर के पहले पन्ने पर खबर छपी है, तेल के प्यासे Sri Lanka को भारत ने दी लाइफलाइन। Sri Lanka के प्रमुख आर्थिक अखबार डेली फाइनेंशियल टाइम्स ने भी पहले पन्ने पर खबर प्रकाशित की है और लिखा है कि Sri Lanka जब ईंधन और ऊर्जा के संकट में समाता दिख रहा है तब भारत ने मदद की है। डेली मिरर ने Sri Lanka के आर्थिक संकट पर अपनी एक और रिपोर्ट में लिखा है, Sri Lanka अपने सहयोगियों का कर्जदार है। Sri Lanka का विदेशी मुद्रा भंडार खाली हो चुका है और अब अपना सोना बेचना शुरू कर चुका है। इन सबके बीच अमेरिका की रेटिंग एजेंसी फिच ने Sri Lanka की क्रेडिट रेटिंग घटाकर सीसी कर दी है। ये रेटिंग डिफॉल्ट होने से ठीक पहले की है। Sri Lanka के केंद्रीय बैंक के पूर्व उपाध्यक्ष, गवर्नर और देश के जाने माने अर्थशास्त्री डॉक्टर W Wijewardene ने भारत की मदद पर ट्वीट करके कहा है, भारत ने Sri Lanka को दो महीने के लिए राहत दे दी है। इसी बीच Sri Lanka को आर्थिक सुधार करना चाहिए। Sri Lanka को पता होना चाहिए कि भारत उसे इस संकट से पूरी तरह से नहीं निकाल सकता है। इस बीच Sri Lanka को आईएमएफ से बात करनी चाहिए और इससे एक स्थायी समाधान मिलेगा। डेली मिरर की रिपोर्ट के अनुसार अगले बारह महीनों में सरकार और Sri Lanka के निजी सेक्टरों को करीब सात अरब डॉलर के कर्ज का भुगतान करना है। Sri Lanka के केंद्रीय बैंक के डेटा के अनुसार देश के पास दो हज़ार इक्कीस के अंत तक कुल विदेशी मुद्रा तीन दशमलव एक अरब डॉलर ही बची थी। डेली मिरर को ही दिए इंटरव्यू में Sri Lanka के केंद्रीय बैंक के पूर्व उप गवर्नर और देश के जाने माने अर्थशास्त्री डॉक्टर डब्ल्यू एक विजयवर्धना ने कहा है कि सरकार को आईएमएफ के पास जाना पड़ सकता है। विजयवर्धना ने हाल ही में ट्वीट कर कहा था कि Sri Lanka के केंद्रीय बैंक में सोना 38.2 करोड़ डॉलर के मूल्य से कम होकर 17.5 करोड़ डॉलर का ही रह गया है। डेली मिरर ने विजयवर्धना से पूछा कि अभी Sri Lanka की जो स्थिति है उसमें सोने के भंडार का इस्तेमाल किस तरह से होना चाहिए। इसके जवाब में विजयवर्धना ने कहा है, डिफॉल्टर होने से बचने के लिए सोना एक आखिरी उपाय के तौर पर काम आता है, लेकिन सोना तब बेचना चाहिए जब कोई और विकल्प ना बचे। मिसाल के तौर पर भारत ने उन्नीस सौ इक्यानवे में सैंतालीस मीट्रिक टन सोना लंदन में एयरलिफ्ट किया था। इसके बदले बैंक ऑफ इंग्लैंड और बैंक ऑफ जापान से 40 करोड़ डॉलर का कर्ज मिला था। Sri Lanka सोना बेच रहा है, इसका मतलब यही है कि अब कोई विकल्प नहीं बचा है। Sri Lanka के प्रमुख आर्थिक अखबार डेली फाइनेंशियल टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि वित्त मंत्री बासिल राजपक्षे ने भारत से 2.4 अरब डॉलर की मदद की पुष्टि की है। बासिल राजपक्षे की भारतीय विदेशी मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर से बात हुई थी। पिछले महीने बासिल राजपक्षे भारत के दौरे पर आए थे और इसी दौरान भारतीय मदद को लेकर बात हुई थी। डेली एफटी के अनुसार बासिल राजपक्षे ने कहा कि भारत का Sri Lanka से लंबे समय से सहयोग रहा है। बासिल ने भारत की इस मदद के लिए आभार जताया है। Sri Lanka का विदेशी मुद्रा भंडार खाली है और डीजल खरीदने के लिए पैसे नहीं हैं। श्रीलंकाई अखबार द आइलैंड ने भारत की मदद पर कहा है कि बिना आईएमएफ के पास गए विदेशी फंड की व्यवस्था Sri Lanka के लिए निर्णायक कदम है। Sri Lanka जब आर्थिक संकट में फंसा है तो दोस्त देश से मदद मिल रही है। तो ऐसा ही हिंदुस्तान और ऐसे हैं PM Modi, जो मदद भी करते हैं और एहसान भी नहीं जताते, यानी कर्ज लाद कर कंगाल भी नहीं बनाते। अब Sri Lanka को समझ में आ जाएगा, क्योंकि कुछ दिन पहले चीन का साथ मिलते ही वो उड़ने लगा था, अब उसे जमीन का आभास होगा। आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।